हाई आपको थोड़ा सा लग रहा होगा कि नाइट स्कीन के रूटीन पहले हो गया और मॉर्णी स्कीन के रूटीन बाद में थोड़ा सा उल्टा-पुल्टा हो गया जाने तो छोड़ो तो आज किस वीडियो में आपको जितने प्रोड़क्स बताऊंगी ना वह सब मैं इंपोटेंट है और अगर आप चाहते हो ना कि आपकी स्कीन मॉर्णीं से लेकर इवनिंग तक खिली-खिली रहे मतलब उसमें जान रहे तो आपको स्कीन के रूटीन अब भी से फूलो करने स्टार्ट कर देना चाहेगे अच्छली मॉर्णीं के टाइम में हमारी स्कीन पे करती हूं करने के लिए मैं यहां पर हिमाल्या नीम फेस्वास का यूज कर रही हूं एंड जेंटली पूरे फेस पे और नेक एरिया पे टू टू थी मिनट तक मसाज करती हूं ताकि मेरे फेस पे जितना भी डर्ट, डर्स्ट, पोल्यूशन और ओईल है सब अच्छे से रि प्रॉब्लम है तो उसे भी यह ठीक करता है तो तो थी मिनट बाद आप अपनी फेस को वास कर लीजे और आप देख सकते हैं कि मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ब्राइट हो गई है और अगर आपको पिंपल या फिर आकनी की प्रॉब्लम है तो आप क्लीन और क्लीर फेस्व नहीं मिलेगा तो सबसे पहले आपको एक ग्लास गुर्गुना पानी करना है और उस पे हाफ लेमन एट कर देना है देन आपको पी लेना है निंग के टाइम में लेमन और वाटर पीने के तो बहुत सारे फायदे हैं लेकिन मैं यहाँ पे एक दो फायदा आपको बता देती हूं यह हमारी बोड़ी को डिटॉक्सिफाय करता है और इसी वज़े से हमारी स्किन पर ग्लो भी आता है और आयुर्वेदा की एकॉर्डिंग लेमन और वाटर हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को बुस्टप करता है जो कि हम सब जानते हैं आजकल के टाइम में बहुत ही ज़ लेती है और ब्लड सरकुलेशन होने की बज़े से हमारी स्किन पर ग्लो भी आ जाता है तो मसाज करने के लिए मैं यहां पर एलोवेरा जिल यूज कर रही हूं आपको थोड़ा सा अलोवेरा जिल लेना है और पूरे फेस पर अच्छे से एपलाई कर लेना है देर मसाज करन के बाद 25-30 मिनट तक आपको ऐसे ही छोड़ देना है कुछ भी फेस पर अपलाई नहीं करना है और फिर 25-30 मिनट बाद आपको अपने फेस को अच्छे से वास कर लेना है फिर में टोनर अपलाई करती हूं पूरे फेस पे टोनर के लिए मैं यहां पे रोज वाटर का इससे स्कीन पर जमा एक्स्ट्रो आयल को हटाता है और इसकीन में चमक और निखार के साथ साथ यह हमारी स्कीन को सॉफ्ट भी करता है रोज वाटर आपकी स्कीन को बहुत ही कूल रिफ्रेसिंग प्रोवाइड करता है और अगर आपको ओपन पोर्स की प्रोब्लम है तो उ मैं बहुत टाइम से ऐलोवेडा जिल को ऐसे मॉस्ट्राइजर यूज करती हूं अपने फेस पर क्योंकि ऐलोवेडा जिल हमारे स्कीन को हाइडरेट और मॉस्ट्राइजड रखता है लंबे टाइम तक और अगर आपकी स्कीन ड्राय है या फिर ओईली है या फिर एक्नी प कुटकाडा मिलेगा यह आपकी स्कीन पे कूलिंग एफेक्ट भी देता है आयम योजिंग वाव एंटी पॉल्यूशन संस्कीन अगर आपको भी लगता है ना कि घर जब बाहर निकले तभी संस्कीन अपने फेस पर अप्लाई कर और घर के अंदर संस्कीन अप्लाई करने का चाहे आप घर से बाहर रहो या घर के अंदर हो कोई फड़क नहीं पड़ता है कि घर में लगी ट्यूब लाइट और बल्ब से भी यूवी रेस निकलती रहती है तो खत्रे से खाली नहीं है बिना संस्कीन के राना तो आपको हमेशा ध्यान रखना है आप चाहे घर के बाह हो या अंदर हो कोई फड़क नहीं पड़ता आप साने स्कीन अपने फिर्स पे जरूर एप्लाइ करिए तो होप है कि यह वीडियो आप लोगों के लिए हलफ पूल रही होगी तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में अमेजिंग वीडियो के साथ तब तक लिए बाबाई टेक क कर दिए